Hello students, I am Tanveer sir, your biology teacher and mentor. So students, previous class में हमने Class-10th Biology का second chapter Control and Coordination start किया था। ओके, और उस लेक्चर में हम लोगों ने देखा था कि स्ट्रक्चर ऑफ नर्व क्या होता है, किस तरीके से नर्व्स जो होते हैं, न्यूरॉन जो होता है, हमारी बॉडी में, हमारी बॉडी के कोऑर्डिनेशन में हेल्प करता है। ठीक है, वो सारी चीज़ें देखने के बाद आज सेकेंड लेक्चर में हम लोग देखेंगे रिफ्लेक्स एक्शन। रिफ्लेक्स एक्शन क्या होता है स्टूडेंट्स? रिफ्लेक्स एक्शन एक क्विक रिस्पॉन्स होता है जो हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करने के लिए, एक एडवर्स कंडीशन में स्टेबल बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है। ठीक है, और ये रिफ्लेक्स एक्शन जो होता है हमें स्टेबल बनाता है। ठीक है, हमारी बॉडी को एक्सट्रीम या किसी हार्म से बचाता है। ठीक है, तो इन सब में हम देखेंगे रिफ्लेक्स एक्शन होता क्या है। ठीक है, आइए शुरू करते हैं। रिफ्लेक्स एक्शन क्या है? It is a quick and immediate response ना। तो यहाँ पे देखो लिखा है quick and immediate response. Quick and immediate का मतलब ये होता है कि बहुत ही ज़्यादा, विद इन माइक्रो सेकेंड ना। जैसे कोई भी चीज़ है, आपने एक, अ, बर्निंग पॉट है, जलता हुआ तवा है, उसको आपने जैसे ही आपका गलती से उस पर हाथ पड़ा, विद इन अ माइक्रो सेकेंड आप वहाँ से हाथ को रिमूव करते हो ना, तो वो क्या है? वो रिफ्लेक्स एक्शन है। ब्लिंकिंग ऑफ आईज, हमारी आंखें जो ब्लिंक करती हैं, कितने देर तक होल्ड कर सकता है कोई ना, प्रैक्टिस करेगा तो बहुत मुश्किल से एक मिनट ना, तो वो फिर से वापस से ब्लिंक होगी। आपके आंखों में कोई डस्ट पार्टिकल चला जाता है तो आपकी आंखें तेज़ी से ब्लिंक करने लगती हैं ना। तो ये सारी चीज़ें क्यों हैं? ये सारी चीज़ें हमारी बॉडी को एक स्टेबिलिटी प्रोवाइड करती हैं कि डस्ट चला गया है, उसको ब्लिंक करके फटाफट उस डस्ट को अंदर नहीं जाने देना है, उसको बाहर निकाल देना है टीयर्स से। ठीक है, ये सारी चीज़ें रिफ्लेक्स एक्शन है। ठीक है, रिफ्लेक्स एक्शन एक तरीके से ऑटोमेटिक रिस्पॉन्स है ना, जिसके लिए हमारा एक विल पावर बहुत ज़रूरत नहीं है, वो हमारी बॉडी में जनरेटेड है ऑलरेडी ना, वो सिस्टम में फीड है कि ये स्टिमुलस होगा तो ये रिस्पॉन्स देना है हमें विद इन अ माइक्रो सेकेंड ना, उसमें ब्रेन इन्वॉल्व नहीं होगा, उसमें हमारा स्पाइनल कॉर्ड इन्वॉल्व होता है। ओके, ठीक है, तो देखो क्या होता है, it is a quick and immediate response of the body to a stimulus. Stimulus कुछ भी हो सकता है, हमारे सराउंडिंग में जो चेंज होता है उसी को हम लोग स्टिमुलस बोलते हैं, ये भी देखा था हमने प्रीवियस क्लास में ना। तो स्टिमुलस क्या हो सकता है, कोई भी चीज़ हो सकता है, और उस स्टिमुलस को रिसीव कौन करते हैं, हमारी बॉडी के रिसेप्टर्स। हमने बताया था ना, रिसेप्टर्स होते हैं जैसे हमारी आईज, नोज, ईयर्स, हमारा स्किन, ठीक है, ये सारे क्या है, रिसेप्टर्स हैं जो स्टिमुलस को रिसीव करते हैं ना। तो different different receptors different stimulus को रिसीव करने के लिए हमारी बॉडी में हैं। ओके, अब ये रिफ्लेक्स एक्शन कैसे काम करता है? A reflex action is the result of the coordination Between the spinal cord, देख लो, coordination between the spinal cord and peripheral nervous system. Peripheral nervous system का मतलब जिसको हम पीएनएस भी बोल रहे हैं, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, ये नर्व्स जो है हमारी बॉडी पे जो पेरीफेरी पे है, ये हमारा सेंट्रल पार्ट है ना, ब्रेन स्पाइनल कॉर्ड, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड, जिसमें हमारा ये ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड इन्वॉल्व हो रहा है, उसको हम सेंट्रल नर्वस सिस्टम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Central nervous system. अब उस सेंट्रल नर्वस सिस्टम से अटैच जो पेरीफेरी साइड में हमारे नर्व्स हैं उनको हम बोलते हैं peripheral nervous system. Peripheral nervous system कहाँ पे? हमारे हाथों में, पैरों में ना, ये सारे जो नर्व्स हैं उनको हम पेरीफेरल नर्वस सिस्टम बोलते हैं, ठीक है। और वो सारे पेरीफेरल नर्वस सिस्टम कहाँ पे जाके इकट्ठा अटैच होते हैं? हमारे स्पाइनल कॉर्ड पे। स्पाइनल कॉर्ड हमने कहा था कि जो हमारे बैकबोन के अंदर जो कैविटी है उस कैविटी में एक नर्व बंडल इस तरीके से है, ठीक है। उस नर्व बंडल को हम लोग क्या बोलते हैं? Spinal cord. और वही स्पाइनल कॉर्ड क्या होता है, जो भी मैसेज होता है, जो भी सेंसरी, सेंसरी नर्वस सिस्टम हमारे पास लेके आता है, इंफॉर्मेशन स्टिमुलस लेके आता है, उसको हम लोग कहाँ पे पहुँचाते हैं? ब्रेन को पहुँचाते हैं। वो ब्रेन उसको फिर रीड करता है, ठीक है। लेकिन वो अलग चीज़ है। यहाँ पे हमारा जो Reflex Action है वहाँ पे ब्रेन इन्वॉल्व नहीं होगा, सारा रिस्पॉन्स हमारा स्पाइनल कॉर्ड से ही चला जाएगा, जो ऑलरेडी वहाँ पे फीडेड है, ऑलरेडी वहाँ से जनरेट हो जाएगा, ठीक है। तो देखो इसके Reflex Action के एग्जांपल्स क्या है? ब्लिंकिंग ऑफ आइज ना, ब्लिंकिंग ऑफ आइज ना, ब्लिंकिंग ऑफ आइज में मतलब जब हम हमारे आंखों में कोई डस्ट पार्टिकल गया तो फटाफट हमारी आंखें ब्लिंक होने लगती हैं ना, और नॉर्मली भी वो हम, हमारी आंखें जो ब्लिंक होती है वो हमारे इस सरफेस को, आगे वाले जो हमारा कॉर्निया का सरफेस है उसको मॉइस्ट बनाए रखती हैं, जिससे मॉइस्ट बनाए रहने से क्या होता है, कोई डस्ट पार्टिकल कोई भी चीज़ अंदर की तरफ नहीं जाता, वो बाहर की तरफ आता है, ठीक है, ये चीज़। दूसरा sneezing and coughing. Sneezing and coughing मतलब छींक आना। छींक आना अचानक से आता है, कोई उसको होल्ड कर पाता है? नहीं। अगर छींक को आप होल्ड कर लोगे तो दोबारा से वो फिर से आएगा ना। और ये छींक आना अच्छी बात होती है। जब कोई डस्ट पार्टिकल या कोई बैक्टीरिया या कुछ भी आपके विंड पाइप में, आपके ट्रैकिया में चला जाता है, ठीक है, तो आपको छींक आता है। उस छींक से क्या होता है, सारे जो जर्म्स या डस्ट पार्टिकल हैं वो विंड पाइप से निकल के बाहर की तरफ चले जाते हैं। इसलिए कहते हैं जब भी छींक आए तो हैंकी लिए रहो, हैंकी सामने लगा लो, ताकि वो क्या होगा, किसी और के सामने वो स्प्रेड ना हो, ठीक है। कफिंग, कफिंग का मतलब ये होता है खांसी आना। जब हम खाना खाते हैं, खाते वक्त हम बोलते हैं या ज़्यादा हंसते हैं तो उससे क्या होता है कि खाना अगर हमारे विंड पाइप में जाके फंस गया या कोई भी चीज़ चला गया तो उससे हमें खांसी आने लगती है। खांसी से क्या एक प्रेशर जनरेट होता है ताकि कोई भी चीज़ हमारे लंग में एंटर ना करे और जो भी ट्रैकिया में या विंड पाइप में वो बाहर की तरफ आ जाए।
ठीक है, हर चीज़ ना। नॉर्मली जब खांसी आती है, कोई इन्फेक्शन हो जाता है ना, सर्दी जुकाम होता है, तब भी कफिंग होती है। तो कफिंग जो होता है, जो म्यूकस बनता है, जो कफ बनता है, वो हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करने के लिए होता है कि जो भी बैक्टीरिया आपके विंड पाइप से होते हुए लंग में जाना चाह रहा है ना, निमोनिया कॉज करेगा, निमोनिया कॉजिंग बैक्टीरिया होता है, वो जा जाएगा, उसको क्या होता है, एक म्यूकस सिक्रेट करके उसको कफ के फॉर्म में वहीं पे ट्रैप कर लिया जाता है और फिर जब आपको खांसी आती है तो वो कफ बाहर की तरफ स्पिट आउट हो जाता है। ओके, तो ये भी रिफ्लेक्स एक्शन हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है, वो सारी चीज़ें ऑटोमेटिक होती हैं। दूसरा, removal of hand when you touch hot and pricking object. जब आप कोई हॉट और प्रिकिंग ऑब्जेक्ट को टच करते हो, कांटेदार कांटे पे टच हो गया ना, किसी कील पे टच हो गया आपका हाथ, या जलते हुए बर्तन पे आपका हाथ टच हो गया, तो विद इन अ माइक्रो सेकेंड आप वहाँ से रिमूव कर लेते हो हाथ ना, तो ये भी क्या है, एक तरह का रिफ्लेक्स एक्शन है। ओके, अब रिफ्लेक्स आर्क हम देखेंगे ना, किस तरीके से रिफ्लेक्स एक्शन काम करता है और रिफ्लेक्स आर्क कैसे बनता है। ठीक है, तो देखो रिफ्लेक्स आर्क क्या है, it is a neural pathway. क्या है? Neural pathway that controls a reflex ना। तो एक न्यूरल पाथवे होगा, ठीक है, और उस न्यूरल पाथवे में क्या होता है कि वो हमारे रिफ्लेक्स को कंट्रोल करता है। किस तरीके से? स्टिमुलस को सेंस करके सेंसरी नर्व हमारे स्पाइनल कॉर्ड तक लेके जाता है, फिर स्पाइनल कॉर्ड रिस्पॉन्स को इफेक्टर तक कैसे पहुंचाता है, इसी को हम लोग बोलते हैं रिफ्लेक्स आर्क। ओके, और ये रिफ्लेक्स आर्क हम फिगर से भी समझेंगे। तो देखो रिफ्लेक्स क्या होता है, withdrawal of hand on touching hot object, ये क्या है, रिफ्लेक्स है। अब इसी को हम यहाँ पे फिगर में देखेंगे। ठीक है, तो देखो reflex arc function in order to maintain a balanced and stable position. ठीक है, हमारी बॉडी को वो एक बैलेंस्ड एंड स्टेबल पोजीशन प्रोवाइड करता है, मतलब ओवरऑल हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करता है, एक स्टेबिलिटी में लाने की कोशिश करता है। That's it. Okay, अब देखो ये रिफ्लेक्स आर्क में हमने यही चीज़ को डायग्रामेट्री डायग्राम में रिप्रेजेंट किया है। तो देखो यहाँ पे ये मेरा हाथ है, ठीक है, अब ये हमारा क्या है, एक हॉट ऑब्जेक्ट, ठीक है, यहाँ पे आपने चूल्हे पे कुछ रखा हुआ है, उस पॉट में भाप स्टीम निकल रहा है, ठीक है, अब किसी वजह से आपका हाथ उस स्टीम में टच हो गया ना, तो टच हो गया तो ये देखो यहाँ पे एक तरह का हॉट पॉट है और ये स्टीम निकल रहा है, ठीक है। अब ये देखो जैसे ही आपका पाम यहाँ पे टच हुआ तो यहाँ पे क्या होंगे, रिसेप्टर्स होंगे, ठीक है, आपके फिंगर्स पे क्या होंगे, रिसेप्टर्स होंगे। रिसेप्टर्स यहाँ भी, यहाँ भी हर जगह रिसेप्टर्स हैं। और उस रिसेप्टर ने क्या किया, इसको सेंस कर लिया कि ये बहुत ज़्यादा गर्म है, स्टीम है ना। अब जानते हैं स्टीम में क्या होता है, लेटेंट हीट होता है, बहुत ज़्यादा हीट छुपा हुआ रहता है, वो हमें जला देता है, ठीक है। तो इसलिए हम जले ना और वहाँ से क्विक रिस्पॉन्स करते हुए हमने अपने हाथ को रिमूव किया ना, इस तरीके से ऐसे टच किया, ऐसे हटा लिया ना। अब देखो जैसे ही ये यहाँ पे टच होगा तो हम अपने आप को रिमूव करेंगे, तो टच होगा तो क्या होगा, बहुत तेजी से ये सेंसरी नर्व, देखो यहाँ पे लिखा है ना सेंसरी नर्व ना, अब ये सेंसरी नर्व क्या करेगा, इसको हमारे स्पाइनल कॉर्ड में लेके गया। देखो यही है स्पाइनल कॉर्ड ना, ये स्पाइनल कॉर्ड रीढ़ की हड्डी में है, उसके अंदर हमने बना दिया है। अब ये स्पाइनल कॉर्ड में देखो जैसे ही जाएगा तो यहाँ पे एक रिले न्यूरॉन है और वो रिले न्यूरॉन उसको क्या करेगा, रीड करके क्या देगा, रिस्पॉन्स देने के लिए मोटर न्यूरॉन को कमांड दे देगा। और ये मोटर न्यूरॉन क्या होगा कि वो कमांड को लेके सीधे से आएगा इफेक्टर के पास। देखो यहाँ पे इफेक्टर है, आप कहोगे कि इफेक्टर यहाँ पे क्यों नहीं है, जल तो यहाँ रहे हैं ना। तो देखो क्या है कि सिर्फ हम अपने हाथ को ऐसे थोड़ी हटाएंगे, ऐसे कितनी दूर तक हटा पाएंगे यहाँ से, हमको पूरा हाथ ये बेंड करना होगा यहाँ से अपने एल्बो के पास से, ठीक है। एल्बो के पास से जब हम अपने हाथ को बेंड करेंगे ना, तब जाके हमारा हाथ पूरी तरीके से सेफ होगा ना। तो इसलिए इफेक्टर हमारा यहाँ पे है, ना कि यहाँ पे, इस पूरे एल्बो के पास ऐसे हटा लेंगे, ठीक है। तो इफेक्टर जैसे ही एक्टिव होगा और वो हाथ को हटा लेगा। और ये सब करने में एक सेकंड भी नहीं लगते, एक सेकंड से भी कम लगेगा ना। हमने कहा विद इन माइक्रो सेकंड, तो विद इन माइक्रो सेकंड ये सारी चीज़ें हो जाती हैं, ओके। तो ये सारा हमारा जो है रिफ्लेक्स एक्शन का प्रोसेस है। अब ये देखो सेंसरी न्यूरॉन जो होता है हमेशा क्या होता है, चीज़ों को सेंस करता है। क्या करता है, सेंस करता है। और मोटर न्यूरॉन क्या होता है, ये कमांड को लेके जाता है, ठीक है, चाहे वो ब्रेन से हो या स्पाइनल कॉर्ड से हो। जो भी कमांड मिलेगा ब्रेन या स्पाइनल कॉर्ड से, उसको लेके कौन जाता है, मोटर न्यूरॉन। लेकिन जो भी चीज़ें सेंस की जाती हैं रिसेप्टर के द्वारा ना, उसको लेके ब्रेन या स्पाइनल कॉर्ड के पास कौन आता है, हमेशा सेंसरी न्यूरॉन आता है। ये चीज़ें याद होनी चाहिए आपको, ठीक है। इसको हम अभी दिखाएंगे भी आगे, ठीक है। तो इस तरीके से ये पूरा हमारा रिफ्लेक्स एक्शन काम करता है, ठीक है। अब देखो रिफ्लेक्स एक्शन पाथवे ना, उसी को जो वहां पे देखा था, अब इसको फिगर में देख लो। अब ये स्टिमुलस है ना, अब स्टिमुलस में क्या था, यहाँ पे स्टिमुलस में क्या था, हॉट ऑब्जेक्ट था, ठीक है। ये हॉट ऑब्जेक्ट स्टिमुलस की तरह काम कर रहा है, चेंज है ना। अब इसको रिसीव किया किसने, रिसेप्टर्स ने, जो हमारे फिंगर के पास रिसेप्टर्स थे उसने उसको सेंस कर लिया, रिसेप्टर हाँ रिसीव कर लिया। और रिसीव करने के बाद उसने किसको दिया, सेंसरी न्यूरॉन को बोला कि इस मैसेज को ले जाओ, स्पाइनल कॉर्ड को दे दो। तो उसने उस जो स्टिमुलस का था, जिस जिसको सेंस किया था, उसने सेंसरी नर्व ने उसको स्पाइनल कॉर्ड को दे दिया। स्पाइनल कॉर्ड मतलब हमारा जो बैकबोन के अंदर नर्व बंडल है। अब वो स्पाइनल कॉर्ड क्या करेगा, उसको रीड करेगा, ठीक है, और फिर उसके बाद कमांड दे देगा, रिस्पॉन्स के लिए कमांड देगा। रिस्पॉन्स के लिए कमांड किसको देगा, मोटर नर्व को। और मोटर नर्व उसको बहुत तेजी से लेके आएगा इफेक्टर के पास, ठीक है। और ये इफेक्टर फिर क्या देगा, रिस्पॉन्स। और रिस्पॉन्स क्या होगा आपका, रिमूवल ऑफ हैंड, ये आपका रिस्पॉन्स हो गया। ठीक है, इस तरीके से पूरा हमारा रिफ्लेक्स एक्शन काम करता है। ओके स्टूडेंट्स, आई होप कि आपको ये टॉपिक समझ आया होगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.